फाइनली हम लोग आज की क्लास के साथ अर्थमेटिक को फिनिश कर लेंगे, जैसा कि आप लोग से मैंने बोला हुआ था। अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक चैप्टर रह गया, पार्टनरशिप। इस चैप्टर के लिए आपको बस Ratio पता होना चाहिए, बाकी सारी चीज़ें आपको थोड़ी सी जनरल सेंस से करनी है। पार्टनरशिप में होता क्या है कि दो लोग तीन लोग मिलकर किसी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है जो जितना पैसा इन्वेस्ट करेगा जितने ज़्यादा टाइम के लिए उसको उतना ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। क्लियर? जैसे किसी बिजनेस में मान लीजिए कि मैं पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट कर रहा हूँ पूरे एक साल के लिए और आप सात सौ रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं पूरे एक साल के लिए, तो कहीं ना कहीं जो हमारा प्रॉफिट होगा वो कहीं ना कहीं क्या होगा आपका फाइव Ratio सेवन में होगा। क्लियर? अब इसी में क्वेश्चन हो सकता है कि मैंने पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट किए सिक्स मंथ के लिए, बात समझ में आ रही है, और किसी दूसरे पर्सन ने छह सौ रुपये इन्वेस्ट किए सेवन मंथ के लिए, तो अब जो हमारा प्रॉफिट का Ratio होगा वो पाँच सौ रुपये मेरे सिक्स मंथ के लिए और उसके छह सौ रुपये सेवन मंथ के लिए। फिर हम इनको आपस में Ratio बना लेंगे, तो आप देखिए ये कैंसिल, ये कैंसिल, सिक्स से सिक्स कैंसिल, यानी जो प्रॉफिट का Ratio बनेगा वो हमारा क्या बन जाएगा फाइव Ratio सेवन। बात समझ में आ रही है। दूसरा क्या होता है कि पार्टनरशिप में दो तरह के पार्टनर होते हैं, एक आपका होता है एक्टिव पार्टनर, क्लियर, जैसा कि नाम से ही है, एक आपका क्या होता है एक्टिव पार्टनर और एक आपका होता है स्लीपिंग पार्टनर। एक्टिव पार्टनर का मतलब क्या है, जो बिजनेस को रन कराएगा। ऑब्वियस सी बात है जो बिजनेस को रन कराएगा वो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पैसे लेगा। और स्लीपिंग पार्टनर का मतलब क्या होता है, जो पैसे लगा के सो गया। सो गया मतलब क्या है कि उसको बिजनेस से मतलब नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ क्या करेगा, अपना प्रॉफिट का शेयर लेगा। तो कभी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए एक्टिव पार्टनर, स्लीपिंग पार्टनर, या बोल दे कि जो भी उनको प्रॉफिट हुआ उसमें से कुछ पैसे चले गए इंटरेस्ट में या कुछ पैसे उन्होंने ट्रस्ट को डोनेट किया, ऐसे कोई भी चीज आए तो हम प्रॉफिट को डिवाइड करने से पहले इस पैसे को बाहर कर लेंगे। जैसे मान लीजिए अगर ये कोई सैलरी ले रहा है तो जो भी प्रॉफिट आएगा सबसे पहले हम उसमें से क्या करेंगे, उसके सैलरी के अमाउंट को साइड करेंगे, फिर जो बचेगा वो हम उनके Ratio में डिवाइड करेंगे। ऐसा भी हो सकता है जो उनके पास प्रॉफिट आया उसमें से उन्होंने नेक्स्ट ईयर के लिए मान लीजिए कुछ पैसे रख लिए, तो सबसे पहले हम उस पैसे को क्या करेंगे, साइड करेंगे, फिर डिवाइड करेंगे। ऐसा भी हो सकता है कि उसमें से कुछ पैसे वो क्या कर रहे हैं, डोनेट कर रहे हैं, तो हम सबसे पहले उसमें से उस अमाउंट को क्या करेंगे, डोनेट करेंगे, बाकी जो बचा होगा उसी में से प्रॉफिट क्या होगा, डिवाइड होगा। तो बाकी सारी चीजें हम लोग क्वेश्चन के साथ समझते हैं। आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है देखिए क्या दिया हुआ है, A B and C enter into a partnership. A B C, A ने कितने पैसे लगाए हैं, ए ने इन्वेस्ट किए हैं ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज, कितने मंथ के लिए, फोर मंथ्स के लिए। ऐसे ही अगर हम बी की बात करें तो बी ने कितने लगाए हुए हैं आपका फोर्टीन हंड्रेड, कितने मंथ के लिए, एट मंथ्स के लिए। और अगर हम सी की बात करें तो सी ने कितने पैसे लगाए हैं आपका वन थाउजेंड टेन मंथ्स के लिए। ये इन्वेस्टमेंट है और हमने टाइम से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेंगे। तो आप देखिए दो जीरो यहाँ पे, दो जीरो यहाँ पे, दो जीरो यहाँ पे, और कुछ कटने वाली वैल्यू है। हाँ जी, चार से हम चाहें तो इसको कट कर सकते हैं। ये क्या बन गया फोर, ये क्या बन गया टू, और यहाँ पे देखिए हंड्रेड इसको हमने कट किया, क्या बन गया ट्वेंटी फाइव। यानी जो अपने पास रेशियो आया वो क्या आ गया आपका twelve ratio twenty eight ratio twenty five. Clear. अब करा जो टोटल प्रॉफिट है वो क्या है five eighty five rupees. Total profit जो है वो क्या है फाइव एटी फाइव रुपीज। हमसे जो क्वेश्चन में पूछा गया वो किसका पूछा गया, ए का शेयर। तो दो दो तरीके हैं, आप चाहें तो सबको क्या कर लें, ऐड कर लें। तो कितना बन गया सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव की वैल्यू दी गई है अपने पास फाइव एटी फाइव, तो वन यूनिट की वैल्यू आपका कितना आ जाएगा सीधे सीधे नाइन। हमसे पूछा गया है ए का पार्ट यानी ट्वेल्व इंटू नाइन यानी वन जीरो एट रुपीज। क्लियर। तो ये आपका सिंपल सा था रेशियो, इसके लिए बस थोड़ा सा पता होना चाहिए। बाकी कहीं भी कहीं आए तो उसके पैसे को क्या करना है, उसके टाइम से मल्टीप्लाई करना है, सिंपल। तो इसको नोट करें, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। सेकंड क्वेश्चन है वो क्या कर रहा है, A start up business with two thousand, यानी ए ने बिजनेस में कितना लगाया हुआ है टू थाउजेंड, ठीक है। B join him after three months with four thousand, B ने इसके तीन महीने बाद ज्वाइन किया है कितने रुपीज से, फोर थाउजेंड से। And C put a sum of ten thousand in the business for two months only, और सी ने कितना रखा है टेन थाउजेंड, इसका टाइम सीधे सीधे दे दिया गया है two months only. Clear. At the end of year, यानी एक साल के बाद की बात करें तो ऑब्वियस सी बात है ए का पैसा पूरे के पूरे ट्वेल्व मंथ्स के लिए, बी इसको तीन महीने के बाद ज्वाइन कर रहा है, तो बी ने पैसे तीन महीने के लिए नहीं लगाया, आफ्टर थ्री मंथ्स ज्वाइन कर रहा है, इसका मतलब इसके पैसे नाइन मंथ्स के लिए, और सी का जो है वो आपका कितने के लिए टू। अब हम इसको क्या करेंगे, मिनिमाइज करेंगे। तो सबसे पहले जो जीरो है वो आपका तीनों जगह क्या हो गया, कैंसिल। और अगर हम ध्यान से देखें तो टू से वैल्यू कट हो रही है सारी, यानी फाइनली अपने पास यहाँ पे क्या आ गया twelve ratio eighteen ratio ten. Clear. Question में हमसे क्या पूछा गया है कि बिजनेस में टोटल जो प्रॉफिट हो रहा है वो हो रहा है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का। बिजनेस में टोटल प्रॉफिट कितने का है, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड का, यानी टोटल कितना हो गया आपका फोर्टी, फोर्टी यूनिट की वैल्यू है फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। हमसे क्या पूछा गया, find the profit share of C. तो फोर्टीन हंड्रेड की वैल्यू ये है, तो वन यूनिट की वैल्यू हो जाएगी आपकी फोर्टी। हमसे क्या पूछा गया है, टेन यूनिट की वैल्यू, ठीक है, तो टेन ये वन फोर्टी, तो टेन यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर्टीन हंड्रेड रुपीज। हमसे जो सी का शेयर पूछा गया है वो आपका क्या आ जाएगा फोर्टीन हंड्रेड रुपीज। तो यही आपका सिंपल सा क्वेश्चन था। क्लियर, इसको भी नोट कर लो। जो थर्ड क्वेश्चन है वो क्या कर रहा है, three friends A B and C started a business. तीन फ्रेंड्स हैं ए B and C, इन्होंने बिजनेस को स्टार्ट किया। Investing a sum of money in the ratio five ratio seven ratio six, यानी five ratio seven ratio six. आगे क्या करा, after six month C withdraw half of his capital, यानी छह महीने के बाद सी ने अपने आधे पैसे क्या कर लिया, विड्रॉ कर लिए। क्लियर। और करा if the sum invested by A is forty thousand, यानी दिया हुआ है कि ए ने जो सम इन्वेस्ट किया वो कितना था, फोर्टी थाउजेंड, और फाइनली जो हमें प्रॉफिट हो रहा है वो क्या हो रहा है, थर्टी थ्री थाउजेंड। फाइनल जो प्रॉफिट है वो क्या है, थर्टी थ्री थाउजेंड। हमसे सी का शेयर पूछा गया है। क्लियर। अब देखिए इस क्वेश्चन में होता क्या है, मैक्सिमम बच्चे जो है ना वो इनका इन्वेस्टमेंट निकालने लगते हैं। आप एक छोटी सी बात बताओ, अगर आप इन्वेस्टमेंट निकाल भी लेंगे, जैसे फाइव की वैल्यू फोर्टी थाउजेंड, तो फिर यहाँ पे पुट करेंगे, उसके अकॉर्डिंग इसको पुट करेंगे, उसके अकॉर्डिंग इसको पुट करेंगे, फाइनली आप उसको करते क्या है, मिनिमाइज। तो ये वैल्यू ऑलरेडी मिनिमाइज है, तो आप इससे इधर निकाल के कैलकुलेट करने का कोई मतलब नहीं है, वो आपका क्या हो जाएगा, वेस्टेज ऑफ टाइम। आगे क्या कह रहा है हमें कि सी जे ये पैसे हैं, इनके पैसे तो पूरे एक साल लगे रहे, यानी इंटू ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, इसने ये पैसे छह महीने तक लगाया, इसके बाद से इसमें से हाफ विड्रॉ कर लिया, तो उसने छह रुपये लगाया था, उसमें से हाफ यानी तीन रुपये विड्रॉ कर लिए, तो बाकी के तीन रुपये उसके सिक्स मंथ तक लगे रहे। क्लियर। अब यहाँ पे आपको कटिंग में थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि जो कटिंग यहाँ पे होगी वही कटिंग यहाँ पे होगी, वही कटिंग यहाँ और यहाँ पे होगी, क्योंकि बीच में क्या आ गया है, एडिशन आ गया। तो आप सबसे पहले देखिए, मेरे ख्याल से सारे नंबर सिक्स से कटेंगे, तो सबको सिक्स से कट कर लीजिए। ये सिक्स से गया, ये भी सिक्स से गया, ये टू बना और ये आपका टू बना, तो टू फाइव जा ये क्या बन गया अपना टेन, सेवन टू जा फोर्टीन, और यहाँ पे ये क्या है सिक्स वन जा सिक्स और थ्री वन जा थ्री यानी नाइन। टोटल जो वैल्यू बनी वो आपकी दस, चौदह, चौबीस, नौ, तैंतीस, थर्टी थ्री यूनिट की वैल्यू है थर्टी थ्री थाउजेंड, वन यूनिट की वैल्यू वन थाउजेंड। हमसे पूछा गया है सी का, सी यानी नाइन यूनिट की वैल्यू नाइन थाउजेंड। क्लियर। तो यहाँ पे बस कटिंग से हमें ध्यान देखना है कि जब एडिशन आ गया तो जो कटिंग यहाँ होगी वही कटिंग यहाँ होगी, वही कटिंग यहाँ होगी। क्लियर। तो ये भी सिंपल सा क्वेश्चन था। फिर हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया, वो क्या दिया हुआ है, A B C enter into a partnership, A invest four thousand for whole year, यानी ए ने कितने पैसे लगाए हैं, four thousand for the whole years, यानी into twelve. B puts rupees six thousand at the first and increasing rupees eight thousand at the end of eight months, यानी बी ने जो पैसे लगाए हुए हैं वो कितने लगाए हुए हैं आपका, B puts rupees six thousand, यानी बी ने शुरू में कितने लगाए हैं सिक्स थाउजेंड, At the first and increasing two rupees. अब देखिए इंक्रीजिंग बाई रुपीज होता तो कुछ और हो जाता है, इंक्रीजिंग बाई रुपीज का मतलब हम उतना बढ़ाएंगे, लेकिन यहां पे क्या कर रहा है increasing two rupees eight thousand at the end of four months, यानी ये पैसे उसके फोर मंथ्स चले, इसके बाद से उसने अपने पैसों को क्या किया एट थाउजेंड तक बढ़ाया। इंग्लिश की प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करनी, ऐसा नहीं करा कि इंक्रीजिंग बाई एट थाउजेंड, अगर होता बाई एट थाउजेंड तो छह हजार पहले से थे और आठ हजार और लगा देता, यानी चौदह हजार, बट यहाँ पर सिंपल बोला है इंक्रीजिंग टू एट थाउजेंड, तो ये गलती नहीं करनी है। Clear? At the end of four months and C put for the first at eight thousand. C ने शुरू में कितने पैसे लगाए हैं eight thousand. Clear? But withdraw rupees two thousand at the end of nine months, यानी ये पैसे नाइन मंथ्स तक चले, इसमें से दो हजार विड्रॉ कर लिया, यानी बचा कितना सिक्स थाउजेंड। इसके बाद से कोई कंडीशन नहीं दिया गया है, यानी ये पैसे इसके थ्री मंथ्स तक, ये पैसे इसके एट मंथ्स तक, टोटल जो प्रॉफिट है वो अपना है one six nine five zero rupees. हमसे जो शेयर पूछा गया है वो किसका पूछा गया है, ए का। क्लियर? तो आप देखिए आपको कुछ करना नहीं, आपको पता है सबसे पहले क्या करना है, इसको मिनिमाइज करना है। तो आपको पता है जीरो जीरो सब में, ये मैंने पहले बताया कि हर जगह कटिंग होनी चाहिए जब एडिशन के साथ आ गया। अब ध्यान से देखिए क्या कुछ कटने वाला है। तो आप देखिए अगर मैं बात करूं फोर की तो फोर यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, बट यहाँ पे फोर नहीं है, तो फोर से कटिंग पॉसिबल नहीं है क्योंकि सब इंडिविजुअल रोल प्ले करेंगे। तो हम सिर्फ कटिंग अब किससे कर सकते हैं, टू से। तो टू से हमने किया तो टू, यहाँ पे किया तो थ्री, यहाँ पे किया तो फोर, यहाँ पे किया तो फोर और यहाँ पे किया तो थ्री, और कोई कटिंग पॉसिबल नहीं है। तो ये बन जाएगा ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, यहाँ पे आ गया ट्वेल्व मैं लिख देता हूँ, और फोर एट जा थर्टी टू, यानी ये क्या बन गया आपका फोर्टी फोर। यहाँ पर करेंगे तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और थ्री थ्री जा नाइन, थर्टी सिक्स प्लस नाइन क्या हो गया फोर्टी फाइव। कहीं कोई वैल्यू कटने वाली नहीं है, तो सबको हम क्या करेंगे ऐड करेंगे, तो ये कितना बन जाएगा आपका पाँच चार नौ चार तेरह थ्री चार चार आठ दो दस एक, वन वन थ्री की वैल्यू अपने पास है वन सिक्स नाइन फाइव जीरो। तो वन यूनिट की वैल्यू ये देखिए आपका सीधे यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे क्या है फाइव है, तो हम फिफ्टीन से चेक करेंगे, पंद्रह तेरह पैंतालीस, पंद्रह कम पंद्रह चार उन्नीस पंद्रह, यानी ये वैल्यू कट जाएगी सीधे सीधे वन फिफ्टी टाइम्स में। क्वेश्चन में हमसे किसका पूछा गया है, ए का। ए यानी ट्वेंटी फोर यूनिट की वैल्यू चौबीस पंद्रह यानी तीन सौ साठ यानी थर्टी सिक्स हंड्रेड रुपीज। जो ए का प्रॉफिट आएगा वो आपका क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड। क्लियर? तो ये भी क्वेश्चन पिछले क्वेश्चन की तरह था, बस आपको ये कटिंग करके मिनिमाइज करना है, तो इसको नोट करें। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है वो क्या दिया हुआ है, P Q and R start a business jointly twice the capital of P, यानी twice the capital of P is equal to thrice the capital of Q, thrice the capital of Q, यानी हम कह सकते हैं P ओवर Q की वैल्यू Three by two. Clear? And the capital of Q is four times the capital of R, यानी Q की जो कैपिटल है वो क्या है, फोर टाइम्स ऑफ आर, यानी Q by R equal to क्या हो जाएगा, फोर बाई वन। अब आप देखिए Q दो जगह अलग अलग वैल्यू ले रहा है, यानी कहीं ना कहीं हमें इसको क्या करना पड़ेगा, कंबाइन। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे Q की वैल्यू क्या है टू और यहाँ पे क्या है फोर, तो हम इसको टू से मल्टीप्लाई, तो ये बन जाएगा सिक्स बाई फोर और ये बन जाएगा फोर बाई वन। तो जो इनका रेशियो आएगा, आगे कुछ दिया नहीं है, तो P ratio Q ratio R, यानी इनके जो इन्वेस्टमेंट का रेशियो आएगा वो six ratio four ratio one. Clear? Total जो प्रॉफिट क्वेश्चन में दिया गया है वो अपने पास कितना है आपका one four eight five double zero, one four eight five double zero ये टोटल प्रॉफिट है। और किसका शेयर पूछा गया हमसे, क्यू का। तो बहुत सिंपल, सिक्स और फोर टेन और वन इलेवन, इलेवन यूनिट की वैल्यू, तो वन यूनिट की वैल्यू एक तीन पाँच डबल जीरो। हमें किसकी चाहिए, चार यूनिट की वैल्यू, तो four into one three five double zero, zero zero चार पंचे बीस, चार तीन बारह, दो चौदह, चार एकम चार एक पाँच, यानी कितना हो गया आपका फिफ्टी फोर थाउजेंड। यही आपका सिंपल सा क्वेश्चन था, बस ये वैल्यू आपका रेशियो में दिया हुआ था तो हमें रेशियो पढ़ा हुआ तो हमने इसको क्या कर लिया, सिंपल कर लिया। क्लियर? नोट करें इसको, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या दिया हुआ है, M N N P invest rupees fifty thousand for a business, यानी एम एन पी तीनों मिलके बिजनेस में कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं, फिफ्टी थाउजेंड। आगे क्या कह रहा है, M invest rupees four thousand more than N, यानी एम जो है वो इससे चार हजार ज्यादा, N and N will invest rupees five thousand more than P, N जो है वो फाइव थाउजेंड ज्यादा किससे, पी से। तो अगर मैं पी को एक्स मान लूं, एक्स या पी मान लूं, तो ये इससे क्या है फाइव थाउजेंड ज्यादा, यानी क्या हो गया एक्स प्लस फाइव थाउजेंड, और ये इससे फोर थाउजेंड ज्यादा यानी एक्स प्लस नाइन थाउजेंड। तीनों का मिलके इन्वेस्टमेंट फिफ्टी थाउजेंड, तो ये बन जाएगा three x plus fourteen thousand equal to fifty thousand. तो यहाँ से थ्री एक्स की value thirty six thousand, then x की वैल्यू ट्वेल्व थाउजेंड। यानी अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करें एम एन और पी की, तो ट्वेल्व और नॉन नाइन कितना आ गया ट्वेंटी वन थाउजेंड, ट्वेल्व और फाइव सेवनटीन थाउजेंड और इसकी वैल्यू ट्वेल्व थाउजेंड। क्लियर? तो यहाँ पे हम इसको सबसे पहले क्या करेंगे, आपका मिनिमाइज करेंगे। तो ये क्या बन गया आपका टोटल सम इनका कितना बन जाएगा 50, और टोटल प्रॉफिट जो आपका क्वेश्चन में दिया गया है वो कितना दिया गया है 70,000। तो वन की वैल्यू आपका 1400। हमसे किसका प्रॉफिट पूछा गया है, एम का, एम यानी 21 की वैल्यू, तो 21 इंटू फोर्टीन हंड्रेड यानी फाइनली आ जाएगा जीरो जीरो चौदह कम चौदह दूनी अट्ठाईस का interest two nine four double zero. ये किसका प्रॉफिट हो जाएगा, एम का। क्लियर। तो ये भी क्वेश्चन सिंपल था, बस यहाँ पे स्टेटमेंट के फॉर्म में दिया हुआ था। अब हम लोग देखते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। जो लास्ट क्वेश्चन दिया गया वो क्या कह रहा है आपका, A and B enter into a partnership with capital in the ratio five ratio six, यानी ए का जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या है 5 है, बी का जो इन्वेस्टमेंट है वो क्या है 6 है। कह रहा and at the end of 8 months A leaves, यानी 8 महीने के बाद ए ने छोड़ दिया, तो ए का क्या हो गया इंटू एट, और if they receive profit in the ratio five ratio nine, यानी बी का टाइम नहीं दिया हुआ है तो बी का टाइम हमने अपने मन से मान लिया एक्स। तो आपको पता है इन्वेस्टमेंट का ratio five ratio eight over six into X equal to profit का Ratio, प्रॉफिट का Ratio क्या है आपका फाइव बाई नाइन। बात समझ में आ रही है? हमें पता है कि जिस Ratio में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे उसी Ratio में आपका क्या होना है प्रॉफिट। तो ए का फाइव इंटू एट, बी का हमें टाइम नहीं पता six into X equal to five nine. आपको पता है 5 से 5 कैंसिल, टू फोर जा टू थ्री जा थ्री थ्री जा, तो एक्स की वैल्यू फाइनली आ जाएगी 12 मंथ्स, यानी जो आपका बी का इन्वेस्टमेंट आएगा वो क्या आ जाएगा 12 मंथ्स। तो बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन था। तो आज हमने बहुत सारे सिंपल सिंपल क्वेश्चन देखे आपके पार्टनरशिप में। फिर बहुत सारे हम इसके 2 क्लास और करेंगे जिसमें हम बहुत सारे नए कॉन्सेप्ट भी देखेंगे। Okay, thank you.